Okay, we have a question here. Inscribe three equal circles in an equilateral triangle with one side 9 centimeter long such that each circle touches two sides of the triangle and two other circles. एक Equilateral Triangle हमें बनाना है जिसके अंदर तीन सर्कल्स हम बनाएंगे और वो सर्कल्स ट्रायंगल के दो साइड्स को टच होंगे। इससे पहले जो फिगर हमने बनाई थी उसमें सर्कल्स ट्रायंगल के एक साइड को टच हो रहे थे और अंदर सर्कल्स एक दूसरे को टच हो रहे थे दो जगह पर। बट इस फिगर में ये होगा कि सर्कल्स ट्रायंगल के दो साइड्स को टच करेंगे, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं। This is rough diagram, ये हमने रफ फिगर बनाया है ताकि आपको समझ आए कि हमें बनाना क्या है, ठीक है। अब इसे हम फेयर करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक Equilateral Triangle बनाएंगे जिसकी वन साइड 9 सेंटीमीटर लॉन्ग होगी। It means कि इसके all three sides 9 centimetre long होंगे, ठीक है। So first of all I will make one side that is of 9 centimeter long. Let's give the name to this side is BC. Okay. Now अब सबसे पहले क्या करेंगे हम, ये जो 9 सेंटीमीटर लेंथ है हमारी, इतनी हम अपने कंपास में ले लेंगे, ठीक है। This 9 centimetre long length हमने कंपास में ले ली है। उसके बाद इस 9 सेंटीमीटर लॉन्ग लेंथ के साथ हम ऊपर एक आर्क बनाएंगे। उस आर्क को सेकेंड साइड रखकर इंटरसेक्ट कर देंगे, ठीक है। एक सी पर रखकर हमने आर्क बनाई, दूसरी उसी आर्क को हमने बी पर रखकर इंटरसेक्ट कर दी, यानी कि हमने उसे काट दी। ओके, अब इन दोनों को हम जोड़ देंगे। जो थर्ड पॉइंट हमें मिला है, हम इसे नाम दे देते हैं ए, ठीक है। ए बी सी, ये हमारा एक Equilateral Triangle हो गया जिसके ऑल साइड्स 9 सेंटीमीटर लॉन्ग है, ठीक है। अब हम एंगल सी और एंगल बी के बाइसेक्टर्स बनाएंगे। तो बाइसेक्टर्स हम कैसे बनाते हैं, हम सी पर रखकर इस तरह से आर्क बनाएंगे, बी पर रखकर और सी पर रखकर दो आर्क बना लेंगे। फिर इन आर्क्स को हम एक सफिशिएंट डिस्टेंस के साथ अंदर दो आर्क्स बनाकर इस तरह से हम क्या बनाते हैं, इस एंगल का बाइसेक्टर बनाते हैं, ठीक है। तो इसका बाइसेक्टर और एक तरीके से बना सकते हैं आप। इस एंगल का बाइसेक्टर आप ये कर सकते हैं कि आप साइड ए बी का बाइसेक्टर बनाएंगे तो वो सीधे आएगा सी पर और सी एंगल को भी बाइसेक्ट करेगा। इसी तरह आप अगर ए सी का बाइसेक्टर बनाएंगे तो वो बाइसेक्टर एंगल बी को भी बाइसेक्ट करेगा। So first of all I will make a bisector of side A C. तो मोर देन हाफ डिस्टेंस लेंगे। सी पर मैंने कंपास रखा, मोर देन हाफ डिस्टेंस ले लिया हमने, ऊपर एक यहाँ पे हमने आर्क बना लिया, ठीक है। इस आर्क को हम ए पर रखकर कट कर देंगे, ठीक है। Then हम ए पर रखकर सेम आर्क इस साइड बनाएंगे और बी पर रखकर इस आर्क को हम कट कर लेंगे, ठीक है। अभी ये आर्क से हम एंगल्स पर बाइसेक्टर्स को draw कर लेंगे। तो ये जब बाइसेक्टर्स को हमने एंगल्स पे उतारा तो ये एंगल्स के हमें बाइसेक्टर्स मिल गए हैं, ठीक है। ये जो दो बाइसेक्टर्स हमने बनाए हैं ये जहाँ पर इंटरसेक्ट हुए हैं यहाँ पर हम ए से इस तरह से तीसरा बाइसेक्टर बना लेंगे। अब तीनों बाइसेक्टर्स बनाने के बाद हम क्या करेंगे, ये जो नीचे एक एंगल बना है परपेंडिकुलर एंगल, इसका भी एक बाइसेक्टर हम बनाएंगे, ठीक है। तो मैं इसका बाइसेक्टर बना लेता हूँ। इसके लिए क्या करेंगे, हम एंगल पर रखेंगे अपना कंपास का पॉइंट, एक सफिशिएंट छोटा सा डिस्टेंस लेंगे, बहुत ज़्यादा भी ना हो, बहुत ही कम ना हो, और उससे हम एक आर्क यहाँ, एक आर्क यहाँ पर इस तरह से टिक कर लेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, अपना डिस्टेंस को थोड़ा सा बढ़ा लेंगे और ये दोनों टिक हुए पॉइंट से इनसाइड The Triangle हम दो आर्क बनाएंगे कुछ इस तरह से, ठीक है। और ये बाइसेक्टर हम यहाँ से, यहाँ से हम बाइसेक्टर गुजार देंगे। तो इस एंगल का बाइसेक्टर जैसे हमने बनाया ये, अब हम यहाँ नाम दे देते हैं, ये तीनों बाइसेक्टर्स को नाम दे देते हैं। Let's consider this is L, this is M and this one is N, okay. And the center point where all bisectors meet is O, और ये जो बाइसेक्टर यहाँ आया है, let's consider this is O1, okay. अब हम क्या करेंगे, ओ वन को कंसिडर करेंगे सेंटर और हम इसमें एक ऐसा सर्कल बना लेंगे जिसका रेडियस होगा आपका ओ से लेकर ओ वन से लेकर ए बी का जो साइड है हमारा कंपास उसको टच होना चाहिए, ठीक है, या कह लीजिए बी सी का जो साइड है उसको हमारा कंपास टच होना चाहिए। तो आप अगर रेडियस के लिए कंफ्यूज हो रहे हैं तो आप यहाँ से क्या करेंगे, ओ वन से एक परपेंडिकुलर खींच लेंगे, ठीक है। परपेंडिकुलर कैसे खींचते हैं, ओ वन पे मैं कंपास रखूँगा और ये जो डिस्टेंस है मेरा कंपास में जो बी सी को लगे, लेफ़्ट हैंड साइड एक टिक लगाइए, ठीक है, ऐसा ही टिक एक राइट हैंड साइड लगाइए, ठीक है। ये जो दो टिक लगाए हैं आपने ओ वन पे रखकर, अब आप लेफ़्ट और राइट वाले टिक पर रखिए, कुछ इस तरह से आर्क बनाइए नीचे की जानिब और इस साइड रखकर इस आर्क को कट कर दीजिए, ठीक है। और फिर आपने इस तरह एक परपेंडिकुलर ओ वन से खींचना है। This is your perpendicular and जहाँ परपेंडिकुलर आया है उसको नाम दे देते हैं पी, ठीक है। ओ वन पी है हमारा रेडियस, ठीक है। अब ओ वन पी क्या है, हमारा सर्कल का रेडियस है। तो इतना हम रेडियस अपने कंपास में लेंगे और कंपास में इतना रेडियस लेकर हमारा जो फर्स्ट यहाँ पे अभी सर्कल बनेगा वो ओ वन पी रेडियस के साथ बनेगा, ठीक है। एग्जैक्ट मैं लेना चाहता हूँ जो टच करे, तो आप देख सकते हैं ये ट्रायंगल को दो त-, दो तरफ टच करेगा, दो तरफ इसको टच करते हुए बनेगा, ठीक है। This is our first circle. इस सर्कल ने ट्रायंगल को नीचे के साइड और इस साइड भी टच किया है, ठीक है। और ये दोनों बाइसेक्टर्स को भी ये टच हुआ है। अभी हम जो कंसिडर करेंगे नेक्स्ट सर्कल का रेडियस, नेक्स्ट सर्कल का सेंटर, हम ओ से ओ वन का डिस्टेंस लेंगे। पहले कितना होता है, ओ से ओ वन जितना डिस्टेंस लेंगे, ठीक है। और इस डिस्टेंस से आप ए एम जो आपके पास एक बाइसेक्टर है उस पर सेंटर टच कीजिए, और जो सी एल आपके पास बाइसेक्टर है उसका एक आपने सेंटर, ये एक सेंटर होगा आपका, ये एक सेंटर होगा, ठीक है। अब इन दो सेंटर्स पे आप कंपास रखेंगे और सर्कल्स बनाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं ऊपर की तरफ अपना आपके सामने रख के बताता हूँ। जब मैंने रखा है तो मुझे रेडियस पता नहीं है, तो मैं रेडियस कहाँ से लूँगा, फर्स्ट वाले सर्कल में आऊँगा, ओ वन से पी तक रेडियस मेजर करूँगा, ये मेरा रेडियस है। और इसी रेडियस से जब मैं इसके अंदर सर्कल बनाऊँगा तो ये सर्कल भी मेरा, देखिए आप, मेरा जो ये सर्कल भी होगा ये एग्जैक्टली दोनों तरफ टच करेगा। कुछ इस तरह से आपका सर्कल बनेगा जो Triangle को दोनों तरफ टच करेगा और इस सर्कल को टच करेगा। थर्ड मेरा सेंटर यहाँ है। अब मैं इससे एक Triangle सर्कल बनाऊंगा जो Triangle के नीचे वाले बेस और एसी को भी टच करेगा, बीसी को भी टच करेगा। इन एडिशन टू दैट ये दोनों सर्कल्स को भी टच करेगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पर अपना सेंटर कंसिडर करते हुए अगर आप देख सकते हैं यहाँ पर एसी को यहाँ टच होते हुए ये हमारा सर्कल बन रहा है। इसी तरह आप यहाँ देख सकते हैं बीसी को टच होते हुए हमारा सर्कल बन रहा है। ओके, हमने पेन इसलिए यूज़ किया है ताकि आपको अच्छे से नज़र आए। You have to use pencil for such kind of work. आप पेंसिल से करेंगे, शार्प वर्क करेंगे। ये रफ फिगर थी हमारी जो आपको अंडरस्टैंडिंग के लिए मैंने बनाया था, समझाने के लिए। ये हमारी फेयर फिगर है। अगर आप इसे गौर से देखते हैं तो इसके अंदर हमने तीन सर्कल्स बनाए हैं और वो सर्कल्स कैसे हैं देखिए। Such that each circle touches two sides of the triangle. तो हर Circle Triangle के दो साइड्स को टच हो। ठीक है, इससे पहले जो डायग्राम हमने बनाई थी उसमें Circle Triangle की वन साइड को टच होता था। ठीक है, उसकी लिंक मैं इस वीडियो की लिंक, अ, डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और उस डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो की भी लिंक होगी। ठीक है, तो ज्योमेट्री के बहुत सारे वीडियोस इस तरह के जो आपको ड्राइंग के एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, इस तरह के क्वेश्चंस हम यहाँ अपलोड करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सेशन पसंद आए तो लाइक कीजिए, प्रैक्टिस ज़्यादा कीजिए ताकि आपको इसके अंदर परफेक्शन हासिल हो। ठीक है, thanks for watching, have a good time.